वेलकम टू सरो समाजी को राउंडे चैनल, सरो समाजी को राउंडे चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो ये आपके लिए बहुत ही इंपोर्टन कोश्चन है जो पलक जपकते ही आपको याद हो जाएंगे आज मैं बताऊंगा बिरित यानि सर्किल चप्टर ये सिर्फ नाइंथ वाले के लिए नहीं है हैर कमपेटिसन एकजाम बाले के लिए भी काफी टर्निंग पॉइंट है और इसी तरह की कोश्चन भी पूछे जाते हैं तो ध्यान दिजे बिरित तो पिछला वीडियो में मैंने ध्यान दिजे कि पिछला वीडियो में मैंने एक से लेके साथ तक बता दिया हूँ तो आज मैं बताऊंगा इसका दूसरा पार्ट पार्ट आठ बताऊंगा ठीक है आकिरती में यदि कौन A.O.B ध्यान दीजेगा A.O.B बोर रहा है यहां पर दिखेगा एक दम बिल्कुल समझ में आ जाएगा यहां पर दिखेगा जो चीज बोर रहा है वही चीज तो A.O.B खोजना है पहले A.O.B यानि कि यहां से लेके यहां तक कितना है पचास तो यहां भी लिखा हुआ है पचास ठीक है उसके बाद कौन A.C.B का मान क्या हो जाएगा तो पुछ रहा है A.C.B का मान यानि A.C.B का मान तो एक चीज आपको पता होना चाहिए कि केंदर पर बना कौन ठीक है केंदर पर बना कौन तरीजिया यहां पर जो होता है बिरित की परीधी का क्या होता है आधी होती है यहाँ पर 50 हुआ तो यहाँ पर हमेशा 25 डिगरी का कौन बनती है यानि आधी होती है के अंदर पर बना कौन परीधी इसको बला जाता है यहाँ से यहाँ को परीधी तो परीधी पर बना कौन का क्या होता है आधी होती है तो बस इतना सा अगर आप समझ गए तो बिलकूल बना लिजएगा लेकिन मैं जो समझाऊंगा और सारा का सारा जितना भी देखरे हैं समझ में नहीं आएगा ऐसा हो ही नहीं सकता है तो चलिए start करते हैं तो ध्यान दीजए हमसे थोड़ा चितर नहीं बना ऐसा कोई बात नहीं चितर बने अप कुछ समझ नहां हे ठीक है A, B, C, O और यहाँ पर कितना दिया गया है पचास डिगरी ठीक है यह जो दिया गया है पचास डिगरी ठीक है तो याद रखेगा कोई भी चीज मान के चलिए आप क्या करते है यह सब चिप्टर का हिसाब यह सब बाला जैसे आता है कौन बाला तो आप लोग का माइंड थोड़ा डिस्टप हो जाता और समझ में नहीं आता ऐसा कोई बात नहीं यही हिसाब ज़्यादा हलका है जो छेतर फाल नहीं निकालना पड़ता है सिर्फ चीतर देखिएगा तो आप इसका इंसर बना देजेगा सिर्फ थोड़ा सा बनाने का तरीका अलग होता तो बनाईएगा कैसे ध्यान देजे मैं समझा रहा हूँ और समझ में नहीं आएगा ऐसा नहीं हो सकता है मान के चलिए यह कोई घर बना रहा है तो एक बार क्या करते हैं लिंटर तक बना के रख देते हैं ठीक है यहां तक मान के चलिए बना के रख देते हैं उसके बाद फिर क्या करते हैं यहां से उठाते हैं तब च्छत को क्या किया जाता है ढले या किया जाता है तो पहला जो उठाया गया कहां से कहां उठाया गया A, B तब उसके बाद नाम रख दिये क्या दिक्त है? दो आदमी का नाम है A, A, B वही तरह अंगरीजी का अलफाबेट नाम रख दिया गया A, B, A, B, A, B, C इस तरह करके रख दिये पहला जो उठाएं क्या उठाएं वो कोई अगर पूछ दिया गया कि पहले जो उठाएं क्या उठाएं इस तरह बताएगा इतना सा किसका नाम है नाम इसलिए लिखा जाता है कि आप बता सकते हैं पहले जो घैर उठाएं A B उठाएं तो उस समझ जाएगा कि A B कितना है चलो इतना है इसलिए नाम लिखाया जाता है अगर नाम नहीं रहेगा तो कोई पूछेगा, तो क्या बताईएगा, बोले, कि पहला जो उठाएं, कितना उठाएं, तो क्या बताईएगा, नापा हुआ तो नहीं है, इसलिए नाम लिख दिया जाता है, A, B, उसके बाद बोलेगा, तब उसके बाद जो उठाएं, कितना उठाएं, तो आप बता सकत बराबर वही होता है A B जोड, B C ठीक है बस यहां समझ गए तो यह भी हिजा अब चुठकी में बना लिजेगा तो सब से पहले लिखेगा कौन, इसका नाम क्या है A O B इसी का न लिखना है बराबर कितना है 50 डिगरी अगर आप 50 डिगरी समझ गए तो इससे साफ जाहिर है कि यह जो बना कौन इसका क्या होता है आप लिख सकते हैं यह भी तो आप इतना सा याद रखे केंदर पर जो बना कौन केंदर हुआ यह केंदर पर जो कौन बनता है परीधी पर बने कौन का क्या होता है इसका क्या होता है यह दुगुना होता है तो समझ जाए यह क्या होगा आधा हो जाएगा तो यानि ध्यान दीजेगा A, C, B का मान क्या हो जाएगा कौन A, C, B का मान हो जाएगा एक बटा टू किसका अधा होता है के अंदर पर बना पहला कुन क्या था ए ओ बी तो इसको लिख सकते है कौन ए ओ बी का क्या होता है अधा होता है तो एक बटा दू गुना कौन ए ओ बी का मान कितना दिया गया है बताईए ए ओ बी के जगा क्या लिख देंगे पच्चास गु दीजिए दूसरा question ये भी आपको सब्सक्राइब आकिरती में a o b का मान क्या है a a हो गया a o b यानि a o b का मान दिया गया a o b a o b का मान कितना है नब डिगरी और a o c का मान दिया गया a o c का मान यहां पर तो बिल्कुल दिखाई दे रहा है 110 डिगरी तो क्या पूछ रहा है ध्यां दिजिए b a c यानि कौन b a c का मान गयात करने बुर रहा है तो पहले खोज लीजिए b a c कहा है b a c याद रखेगा तो पहले b a c यानि की दोनों मिला के कितना होगा बस अहिठो बना देना है ठीक है b a c यानि यहां पर कितना कोन बनेगा अगर यहां रहता 40 तो आप समझ जाते कि यहां कितना होगा 20 अगर यहां 20 रहता तो आप समझ जाते कि इ होता है 180 degree तो इसका अगर 90 है तो समझ जाए दोनों मिला के और कितना बजगा नब यानि होना चाहिए कितना यह भी 45 यह भी 45 तो सब से पहले लिखना है कि धियान देजिए 90 डिग्री यह 90 डिग्री हुआ नहीं धियान दीजिए यह नाइंटी डिग्री तो समझ जाए तिरभ यानि 90요 तो दिया गया है इसको घटा दिये तो वह यह बच गए अब 50 डीघिडील लाना है cTA यह होता है होता है टोटल 180 और 90 डीघिड दिया गया अब इसके पास कितना बचा हुआ 90 डिघरी यानि कि यह होगा 55 यह भी यहे ओगा 45 ठीक है अब इतना से हम अनुमान लगाने वो रहे हैं यह नियाम हम बता रहे हैं कि अगर फस्ट बनाएगा तो यह होगा कितना 45 और यह भी होगा 45 ठीक है तो यहां पर आप मान सकते हैं इसको घटा दिए तो हो गया कितना चाहिए इसको सत्तर में कितना होगा यहां भी होगा 35 यहां भी होगा 35 तो दोनों मिलके यहां हुआ 45 और यहां हुआ 35 तो दोनों मिलके पूरा कितना इतना किना बोर रहा है ए ए बी सी निकालने बोलता इतना बोलता ए बी सी तो इतने सा होता 45 अगर बोलता ए बी सी तो कितना निकाल देते हैं हो जाता यहां पर 35 तो इससे साभ जाई रहाए दोनों बोर रहा है तो इसका होगा 35 यानि दोनों को जोड़ देना है तो क्या हो जाएगा बताईए इसको बनाना है कि इसे सही तरीका से ध्यान दिजिए तो सबसे पहले बुखना है कि कौन AOB बराबर कितना दिया गया है 90 डिगरी AOB बराबर 90 डिगरी इसके बाद हो जाएगा BOC कौन BOC बराबर कितना है 110 डिगरी यह सब जो है question में ही लिखा गया है तो आप जान सकते हैं कि तिर्भुज के तीनो कोनों का योग क्या होता है तो आप लिख सकते हैं कोन AOB सकते हैं कों कौन तो बराबर कितना होता स्काव लिख सकते हैं कों बराबर क्या हो गया कि इसको लिख सकते जाएंगे हैं कोण ए एकदम बराबर है को अगर यहां पर भी भी लिख दीए तो बार भी लिख सकते इसलीए क्या हो जाएगा कॉन और ऑफ इछ ऐँगर कॉन और इखports तो एक ही चीज लिख सकते हैं, कोण A जोड़, कोण A, दोनों तो बराबर है, ध्यान दीजे, A बराबर है B के, तो जब बराबर है, तो इसके जगा A भी लिख सकते हैं, इसके जगा B भी आ, यहां पर B भी लिख सकते हैं, तो लिख दिए, कोण O, O का माँन कितना है, 90 degree 90 डिगरी ठीक है तो 2 कौन A बराबर हो जाएंगे 90 डिगरी तो 2 कौन A बराबर हो जाएंगे 90 डिगरी उपर और ये वाला जो हो जाएंगे 2 कहां हो जाएंगे नीचे कटा दिये तो हो गया 45 डिगरी ध्यान दिजे यह हुआ 45 डिगरी यानि कौन A का मान कितना हुआ 45 डिगरी जब कौन A का मान 45 हुआ और A के जगा B लिग दिये तो कौन B का भी मान क्या होगा 45 डिगरी होगा क्योंकि दोनों कौन क्या था बराबर था तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं यह भी होगा 45 और यह भी होगा 45 ठीक है 45 हो गया इसी परकार यहाँ पर हो जाएंगे ध्यान दीजे यहाँ पर भी लिख सकते हैं कौन B बराबर है कौन C के तो लिख सकते हैं कौन B बराबर है कौन C के तो B के जगा C हम लिख सकते हैं ठीक है तो लिख देंगे धियान देजे कौन B कौन B जोल कौन C जोल क्या हो जाएगा कौन क्या हो जाएगा O इसका नाम लिख देते हैं ठीक है O वह भी लिख सकते है या फिर B और C भी लिख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है ठीक है O बराबर क्या हो गया 180 डिगरी अभी इधर वाला लिख रहे है ठीक है ये साइड में तो कौन B B के मान कितना कौन B तो है किसके बराबर कौन C के बराबर तो कौन B लिख देंगे क्या कौन B जो लो कौन B के को हो गया टू कॉन बी बराबर 180 डिगरी माइनस 110 डिगरी तो लिख देंगे टू कॉन बी बराबर क्या हो जाएंगे 70 डिगरी तो कॉन बी बराबर क्या हो जाएंगे कॉन बी बराबर क्या हो जाएंगे कॉन बी बराबर हो जाएंगे 70 उपर 2 नीचे तो हो गया 35 यानि कॉ बी के मान कितना गया 35 अब क्या पूछ रहा है इस का मान क्या होगा बी आ सी की नहीं यह बना कुछा जा रहा है तो दोनों के जोड़ देना है ठीक है 35 जोड 45 क्या हो जाएगा 58 यानि कि हो जाएंगे इसका इंसर कितना हो गया 80 डिगरी तो कहां पर है 80 डिगरी आप देख सकते हैं एक नमर में है 80 डिगरी यही होगा इसका इंसर तो ध्यान दीजिए ये question को आप ध्यान से देखे बी O.C. यानि B.A.C. का मान क्या है यानि B.A. A.C. का मान दिया गया है कितना 35 बस बना यह कौन B.A.C. का मान कितना है 35 डिगरी तो केंदर पर बना कौन मैंने क्या बोला केंदर पर बना कौन इसका क्या होता है आधा होता है तो परीधी पर बना कौन क्या हो जाएगा इसका दुगुना हो जाएगा अप लिख सकते हैं प परीधी पर बना कौन परीधी पर जो कौन बना है परीधी पर बना कौन क्या होता है यहाँ पर जो कौन बनता है इसका दुगुना होता है और यहाँ पर जो कौन बनता है इसका क्या होता है आधा होता है परीधी पर बना कौन क्या हो जाएगा केंद्र का क्या होता है केंद्र का आधा होता है आधा होती है यानि आधी होती है तो कौन क्या हो जाएगा इसका निकलते है B, A, C का मान क्या निकलने बोरा है X का मान X क्या है यानि B, A, C, X का मान क्या हो जाएगा यानि B, O, C लिखते है पहले B, O, C, कौन B, O, C बराबर क्या हो जाएगा बी ए सी कौन बी ए सी इसका क्या होता है दूगुना होता है यह बला क्या होता है दूगुना होता है यानि इसको क्या करना है दूगुना तो बी बी ओ सी के मान क्या है बी ओ सी के मान हो गया एक्स बी ओ सी के बिच में भी क्या लिखा हुआ है एक्स तो X के मान क्या हो जाएगा, दू गुना 35 है, यहाँ पर B, A, C का मान क्या है, कुन B, A, C का मान क्या है, 35, तो यहाँ पर हम लिख दिये, ध्यान दीजे, X, X बराबर क्या हो जाएगा, 35 दुना के 70, यानी 70, अब स्वोट में समझे, अगर इसका मान बोलेगा, यहाँ पर 35 रहेगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, दू गुना हो जाएगा, 17, अगर यहाँ पर 70 लिख दिया, तो यहाँ पर हो जाएगा, 25, जैसे यह हिसाब में, यहाँ पर था 50, तो यहाँ पर क्या हो गया, 50, और यहाँ पर 25 रहता, तो यह होता 50, उसी पर का, यहाँ पर 35 है तो इसका क्या होताँ दुगुन्णा होती है आपको लगता है बिलकुल आपको समझ में आ चुका होगा तो धियान दीजे 11 नंबर का ही बताते हैं तो और अनुमाल लगा सकते हैं यह हो गया वही बात हो गया ठीक है यह हो गया 110 तो यह क्या हो तो हो जाएगा धियान दिजे 11 नंबर में बनाईएगा कैसे कौन बी ओ सी बी ओ सी का मान कितना दिया गया है 110 डिगरी कौन बी ओ सी के मान कितना दिया गया है 110 डिगरी तो एकस का मान एकस के मान क्या है A, B, A, C तो लिखना है कौन B, A, C बराबर क्या दिया गया? X X के मान निकलना है तो ध्यान दीजिये यहाँ पर बना कौन अधा होता है तो उपर जो बनेगा इसका कौन क्या हो जाएगा तो लिख सकते हैं केंदर पर बना कौन बना कौन परीधी का क्या होता है जो परीधी है इसका क्या होता है दुगुना होता है ये इसका क्या होता है दुगुना है तो ये क्या हो जाएगा आधाना हो जाएगा केंदर पर बना कौन परीधी का क्या हो जाएगा परीधी का क्या होता है दो गुना होता है एक दम धियान तरीका से मतलब step by step हैर हिसाब को कोई नहीं बताएगा एको बता देगा और बिल्कुल छोड़ देगा लेकिन मेरा सिद्धानत है कि पूरा का पूरा हिसाब बता रहे हैं ठीक है तो बना कोन इकादू गुना भी ओसी का मान कितना भी ओसी कमान कितना 110 तो यहाँ पर लिख दी데xt 110 इसको कटा दीए तो ऑगया पचपनेटीगरी तो यही वदे परिसानी होता होगा कि भॉइस कैसे है हर नियाम का है ठीक है जब मैं इंगलीज का वीडियो बनाऊंगा तो आप लोगों से यही आसा है कि आप फूल देखिएगा अगर आपको समझ में नहीं आएगा इंगलीज तब फिर हमें बताईएगा कि क्या आप बताते हैं बिल्कु लिजेगा तो फिर कमेंट में हमें जो बोलिएगा बोल सकते हैं इतना बहतर तरीका से मैं यह सब खाली जागा भरने के लिए बहूत को बता देते यह तो यह सब जितना भी है अगला दिन से जब मैं इसका बनाऊंगा तो फूल देखने के कोशिश किजिएगा इस टेप बाइस टेप नहीं समझ में आएगा तो हमें कमेंट करके पुछेगा मैं आपका भरपूर सांद दूंगा